नमस्कार दोस्तों, welcome to direction study point. मैं हूं सौरभ शुक्ला। देखिए, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bihar SSC inter level mains exam के बारे में। हम बिहार कर्मचारी चयन आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट पर आए हुए हैं और यहाँ पर देखिए उनतीस तारीख की डेट में यानी कि कल जो है ये एक नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, latest notification BSSC inter level mains से संबंधित। देखिए क्या लिखा हुआ है, important notice regarding waiting list and counselling schedule in future for first inter level combined competitive exam. यानी कि जो फर्स्ट inter level आपका हुआ है उसके वेटिंग लिस्ट और जो है आगे की counselling के लिए जो है यहाँ पर नोटिस जारी किया गया। तो आइए इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इनमें जो है किन किन बातों की जानकारी दी गई है। तो देखिए यहाँ पर हमने जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर आप डेट दे, देख सकते हैं उनतीस आठ दो हज़ार बाईस का है और ये विज्ञापन संख्या जीरो साठ साठ एक सौ चौदह प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार चौदह के बारे में जो है आम सूचना यहाँ पर प्रकाशित किया गया। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, विज्ञापन संख्या जीरो साठ साठ एक सौ चौदह प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 हेतु आयोजित counselling के उपरांत मेधाक्रम एवं पद प्राथमिकता विकल्प के आधार पर कुल ग्यारह हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थियों को जो है देखिए ग्यारह हज़ार तीन सौ उनतीस अभ्यर्थियों को चयनित किया गया, जिनकी अनुशंसा संबंधित अधियाची विभागों को प्रेषित कर दी गई है। आप सभी को पता है कि कुल कितने पद थे, चौदह आपके पद जो थे जो है तेरह ग्यारह हज़ार तीन सौ उनतीस से अधिक थे, आप सभी को पता है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि counselling हेतु आमंत्रित चौदह हज़ार चार सौ दस अभ्यर्थियों के स्टेटस एवं रिक्तियों के संबंधित विवरणी आयोग के आवश्यक सूचना ज्ञापांक द्वारा जो है सत्ताईस छः बाईस में उल्लिखित है। तो चौदह हज़ार चार सौ दस लोगों को जो है यहाँ पर अंतिम रूप से चयनित किया गया था, जो है counselling हेतु आमंत्रित किया गया था। देखिए counselling के बाद जो है कुछ जो है पद खाली रह गए थे और हमने भी कहा था कि कुछ जो पद खाली रह गए हैं उनके लिए या तो वेटिंग लिस्ट जारी की जाए तो जो है सेकंड counselling करवाई जाए, क्योंकि जो पद बा, बाकी रह गए थे उनकी counselling करवाकर बाकी छात्रों को जो है उस पदों पर मौका दिया जाए। तो उसी को जो है देखिए यहाँ पर आयोग ने क्लियर किया है कि परीक्षा फल प्रकाशन के उपरांत वेटिंग लिस्ट जारी करने एवं भविष्य में counselling हेतु उपलब्ध एक सौ सतहत्तर पदों के लिए counselling आयोजित करने के संबंध में कतिपय अभ्यर्थियों एवं विभिन्न माध्यमों से आवेदन प्राप्त हुए हैं। बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने भी बात कही थी कि सेकंड counselling होनी चाहिए, तो इसके लिए काफ़ी इन लोगों को मैसेज जो है मिला होगा। आयोग कार्यालय को प्राप्त आवेदन आवेदन के आलोक में यह सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा विभागों से प्राप्त अधियाचना एवं नियमावली के आलोक में ही विज्ञापित प्रकाशित विज्ञापन प्रकाशित कर आवश्यक कार्रवाई की जाती है एवं योग्य अभ्यर्थियों का चयन कर अनुशंसा किया जो है प्रसिद्ध किया जाता है। कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार पटना के संकल्प संख्या तेईस सौ चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात की कंडिका सोलह में स्पष्ट उल्लिखित है कि किसी उम्मीदवार या उम्मीदवारों द्वारा निर्धारित समय सीमा के अंदर योगदान नहीं देने या अन्य कारणों से रिक्तियां भरी नहीं जा सकने की स्थिति में ऐसी रिक्तियां अगले अधियाचना के लिए अग्रणित की जाएंगी। देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से बताया जा रहा है कि यदि कोई रिक्ति यानी कि पूरी पद नहीं भरे जाते हैं तो जो पद बचते हैं वो अगले अधियाचना के लिए जो है अग्रणित कर दी जाएंगे, यानी कि दोबारा counselling जो है आपकी नहीं होगी। आगे लिखा है कि वेटिंग लिस्ट जारी करने के संबंध में कोई प्रावधान नहीं है, इसका मतलब वेटिंग लिस्ट भी जारी नहीं होगा। अतएव बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा विज्ञापन संख्या जीरो साठ साठ एक सौ चौदह प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 से संबंधित वेटिंग लिस्ट जारी नहीं की जाएगी। तो देखिए यहाँ पर दो बात स्पष्ट की गई है, न तो वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी, न तो वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी और न ही आपका सेकंड counselling की जाएगी। तो इसका मतलब कि जो छात्र अब बाकी रह गए थे, अब जो है कोई भी आगे कार्रवाई नहीं होगी, न तो वेटिंग लिस्ट जारी होगी और न ही सेकंड counselling होगी। ये बात आयोग ने यहाँ पर स्पष्ट किया है। counselling हेतु योग्य कतिपय अभ्यर्थियों के मामले माननीय उच्च न्यायालय पटना में विचाराधीन है। इन मामलों के निष्पादन के पश्चात counselling के लिए उपलब्ध 177 पदों के विरुद्ध मेधानुसार योग्य अभ्यर्थियों को counselling हेतु आमंत्रित करने का निर्णय लिया जाएगा। देखिए इन्होंने पहले बताया है कि जो है वेटिंग लिस्ट जारी करने का कोई प्रावधान नहीं है बिहार कर्मचारी चयन आयोग में, लेकिन देखिए एक बात और की जा रही है कि counselling हेतु कुछ लोगों ने जो है हाई कोर्ट पटना में जो है केस किया है, मामला विचाराधीन है। तो इन मामलों के निष्पादन के पश्चात, यानी कि जब ये मामला क्लियर हो जाएगा, जब कोर्ट का डिसीजन आ जाएगा, उसके पश्चात जो है counselling के लिए 177 पदों के विरुद्ध जो है मेधानुसार योग्य अभ्यर्थियों को counselling हेतु आमंत्रित करने का निर्णय लिया जाएगा। यानी कि जो कोर्ट का डिसीजन आएगा उसके आधार पर अगर कोर्ट फैसला कर देती है कि आपका जो है दोबारा counselling करवाना चाहिए, तब ये लोग counselling करवाएंगे। यदि कोर्ट सरकार के पक्ष में फैसला देती है तो जो है फिर counselling नहीं होगा। तो ये इसके लिए जो है अब आपको कोर्ट के डिसीजन का जो है इंतज़ार करना पड़ेगा। और ये जो है पत्र लिख दिया गया है, यानी कि ये जो नोटिस जारी कर दिया गया है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा। तो इससे दो बात स्पष्ट हुई कि आयोग तो नहीं चाहता है कि वो counselling करवाए, लेकिन अगर कोर्ट का डिसीजन आता है तो जो है counselling यहाँ पर करवाया जा सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो देख ये सूचना आपके लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि काफ़ी छात्र जो है काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे इस चीज़ का। तो इस वीडियो में ये सूचना देनी ज़रूरी थी। वीडियो को जरूर शेयर करिए, चैनल पर पहली बार आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।